ओम श्री विष्णवे नमः। ओम श्री तुलस्यै विद्महे विष्णु प्रियाय धीमहि तन्नो वृंदा प्रचोदयात्। आप सभी का मेरे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज हम जानेंगे आषाढ़ शुक्ल महीने में आने वाली एकादशी के बारे में। दोस्तों, आषाढ़ शुक्ल पक्ष में जो एकादशी आती है उसका नाम देवशयनी एकादशी है और देवशयनी एकादशी का व्रत रखा जाएगा 20 जुलाई मंगलवार के दिन। माना जाता है कि इसी दिन से भगवान विष्णु चार महीने तक योग निद्रा में चले जाते हैं और इन्हीं चार महीनों को हिंदू धर्म में चातुर्मास के नाम से जाना जाता है। इन चार महीनों में शुभ कार्य पूरी तरह से वर्जित होते हैं। एकादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 19 जुलाई की रात नौ बजकर उनसठ मिनट से और यह तिथि समाप्त हो रही है 20 जुलाई की रात सात बजकर सत्रह मिनट पर। इसके साथ ही व्रत खोलने के समय के बारे में भी जान लेते हैं। देवशयनी एकादशी का व्रत खोला जाएगा 21 जुलाई को सुबह पांच बजकर सत्तावन मिनट से सुबह आठ बजकर पैंतालीस मिनट तक। द्वादशी तिथि के दिन हरिवासर के समय एकादशी का व्रत कभी नहीं खोलना चाहिए। हरिवासर समय होता है द्वादशी तिथि का प्रथम एक चौथाई पहर। इसके साथ ही कभी भी अगले दिन सूर्योदय से पहले द्वादशी तिथि के दिन अपना व्रत नहीं खोलना चाहिए। अगर द्वादशी तिथि सूर्योदय से पहले ही प्रारंभ हो चुकी है तब भी आपको सूर्योदय के बाद के समय का ही इंतजार करना चाहिए। अब क्या कुछ खास आपको करना है देवशयनी एकादशी के दिन, उसके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, माना जाता है कि पूरे चार महीने तक भगवान विष्णु क्षीर सागर में योग निद्रा में चले जाते हैं। तब ऐसे में जितने भी शुभ कार्य होते हैं वो सब रुक जाते हैं। अगर इन चार महीनों में कोई शुभ कार्य कर भी लिया जाता है तो माना जाता है कि उसका पूरा फल नहीं मिलता है या उसके शुभ फल की प्राप्ति नहीं होती है। अब आपको देवशयनी एकादशी के दिन व्रत रखने के साथ-साथ नियमों का पालन करने के साथ-साथ क्या कुछ करना चाहिए। दोस्तों, इस दिन रात के समय पूजा करते समय आपको ये एक काम जरूर करना है। आपको आज के दिन भगवान श्री हरि के लिए नए बिस्तर का प्रबंध करना है, उन्हें नए वस्त्र पहनाने चाहिए। इसके साथ ही विष्णु भगवान के मंत्रों का जाप करते हुए उन्हें नए बिस्तर पर सुलाना चाहिए। माना जाता है कि देवशयनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु को सुलाने से भगवान विष्णु अपने भक्तों पर सदा प्रसन्न रहते हैं। अगर आपकी कोई खास मनोकामना है तो उसकी पूर्ति के लिए आप देवशयनी एकादशी के दिन किसी काली गाय को बेसन के लड्डू जरूर खिलाएं। ऐसा करने से आपकी मनोकामना जल्दी पूरी हो सकती है। इसके साथ ही दोस्तों, भगवान विष्णु को सबसे ज्यादा प्रिय होती है तुलसी।
एकादशी के दिन माना जाता है कि जो भी भक्त माँ तुलसी की पूजा करता है, घी का दिया जलाता है, सुबह के समय तुलसी के गमले में जल अर्पित करता है, ऐसे व्यक्तियों को अकाल मृत्यु का डर नहीं रहता है। साथ ही भगवान विष्णु का आशीर्वाद उन पर और उनके परिवार पर भी सदा बना रहता है। तो अगर आप जानना चाहते हैं तुलसी के गमले में जल किस दिन नहीं डालना चाहिए, किस समय नहीं डालना चाहिए, इसके साथ ही माँ तुलसी की पूजा करते समय या परिक्रमा करते समय किन मंत्रों का जाप करना चाहिए, तो इसके लिए आप मेरी अगली आने वाली वीडियोस का इंतजार जरूर कीजिएगा। और उम्मीद करती हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।